दिपावली और काली पूजा समाप्त होते ही प्रिशासन अब लोक आस्था का छट महापर्व में व्रती को किसी प्रकार की परिशानी ना हो इसके लिए सभी छट घाट की तैयारी अब अंतिम चरन में है नहाई खाय से पहले छट महापर्व के लिए अधिकांश घाट तैयार हो जाएंगे घाटों की रास्ते को अंतिम रूप दिया जा रहा है वहीं बेरिकेटिंग का कारे अंतिम चरन में चल रहा है मुझदफर्पू नगर निगम घाटों को अंतिम रूप देने में जुटा है घाटों पर युद्ध अस्तर पर तैयारिया चल रही है सभी घाटों को व्रतियों की सुविधा नुसार बनाने के लिए तैयारी अंतिम चरन में है इनमें जो थोड़े बहुत कारे हैं वह भी एक दो दिनों में पूरा कर लिया जाएगा बोड़ी गंड़क का जलस्तर कम होने से इस बार कई घाट अच्छी स्तिती में आ गए है इन घाटों पर प्रशासनिक तयारी की जा रही है गाटों पर चट व्रतिया और स्वजनों को किसी प्रकार की कचिनाई ना हो इसका पूरा ख्याल रखकर घाटों को तयार किया जा रहा है इसके अलावा खतरनाग घाटों को भी चिनित कर बैरिकेटिंग की जा रही है मुझा काना चाहता हूँ कि नगर नियम के तरफ से हर एक साल, हर एक साल के भाती इस बार भी आपको ये शीडी घाट की पूरी तैयारी की जा रही है, रंग नोगल किया जा रहा है, सर सफाई किया जा रहा है और बास बल्ला जो नदी किनारे, पानी में बास बल्ला लगाया जा रहा है माने मिलाज वुलाकर धीम सहभी इसमें लगे हुए है और नगरायत भी लगे हुए है सारे प्रसासन तंत्र लगे हुए है और अपना जहाँ से पूरा सीरी घाट को सुषजित और सजाने का निर्देश नोग ने दिया है और पूरे जो भी करमचारी ये लगे हु अब कितने काम और वाकी है अब करिव की अंतीम चरण में आपको देखिए कि बास बल्ला अगरा सब लगिये गया है आपको जहसे अंतीम चरण में सब कार्व करीब करीब 75% से उपर हो चुका है कि कितने सरदालू आएंगे इस गाट पर सरदालू आपको हमेशा 20 से 25 आए इस बार और बढ़ेंगे क्योंकि घाट बहुत अच्छा है सुसजित है सिरी घाट लाइटिंग वगर रहा है सब की बेवस्ता लाइटिंग मिटिंग नगर नियम के तरफ से सब बेवस्ता किया रहता है अच्छा है